हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम साउथ इंडियन स्टाइल में एक बहुत ही टेस्टी दाल बनाएँगे, जो नॉर्मल दाल से खाने में एकदम हटकर लगती है। तो यदि आपके घर में भी दाल को ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता तो एक बार इस तरह से दाल बनाकर सबको खिलाइएगा, सब इसे बार बार खाना पसंद करेंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए आज की ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। ये सुपर हेल्दी और टेस्टी दाल बनाने के लिए मैंने ली है तुअर दाल, जिसे अरहर की दाल भी कहते हैं। वैसे तो इस दाल को बनाने के लिए आप किसी भी तरह की दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो तुअर दाल होती है उसका टेस्ट इस तरीके से बनाई गई दाल में ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने तीन चौथाई कप इस कप को माप करके तुअर दाल ले ली है। तो सबसे पहले हमें इसे अच्छे से धोना होगा। तुअर दाल को आपको भिगोने की ज़रूरत नहीं है और मूंग दाल ले रहे हैं तो उसे भी भिगोने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आप चना दाल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर आपको दाल थोड़ी देर भिगोनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो तुअर दाल है मैंने उसे अच्छे से धो लिया है। एक दो बार और पानी डालते हुए मैं इसे बढ़िया से धो करके साफ़ कर लूँगी। तो बस अब इसे भिगोएँगे नहीं, डायरेक्ट ही हम कुकर में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे बॉईल करने के लिए। और अब कुकर के अंदर ही हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे, साथ ही चुटकी भर हल्दी पाउडर और थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर लेंगे। बाकी इसमें कोई भी पाउडर मसाले नहीं जाएँगे। और थोड़ा सा इसमें तेल या फिर घी इस स्टेज पर ज़रूर से ऐड कर लें, इससे दाल का टेस्ट और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब जिस कप को माप करके मैंने दाल ली थी उस कप को माप कर टोटल हम इसमें दो कप पानी का डालेंगे। हमने तीन चौथाई कप दाल ली थी तो दो कप पानी का डालेंगे और इसे एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी दाल की हो जाती है। तो बस अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके इसे गैस पर चढ़ा देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसमें तीन से चार विसल आने देंगे। फिर अपने आप ही जब इसका प्रेशर ख़त्म हो जाएगा तब हम कुकर खोल लेंगे। तो आराम से तीन से चार विसल में ये दाल बहुत ही अच्छे से पक भी जाती है और ज़्यादा गलती भी नहीं है। तो आप देख ही सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट है और ये दाल इसमें थोड़ी सी ऐसे खड़ी खड़ी दिखाई देती है तो बहुत ही अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी। और यदि आपको इस स्टेज पर लगे कि दाल गाढ़ी है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी और डाल करके दो तीन मिनट के लिए इसे ऐसे ही ओपन रख के बॉईल कर लें। तो चलिए अब हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई के अंदर दो से तीन छोटी चम्मच मैं तेल गरम कर लूँगी। आप ये दाल घी में बनाना चाहते हैं तो घी में भी बना सकते हैं। तेल के गर्म होते ही सबसे पहले इसमें आधी छोटी चम्मच राई या सरसों ऐड करेंगे और जैसे ही राई थोड़ी सी तड़क जाएगी तब हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा भी ऐड कर लेंगे। तो राई आप ज़रूर से डालना, इसका टेस्ट इस दाल में बहुत ही बढ़िया आता है। और जीरा और राई को हम कुछ सेकंड के लिए पका लेते हैं ताकि बढ़िया से इन खड़े मसालों का फ्लेवर दाल में आ जाए।
और अब इसके अंदर हम ऐड कर लेंगे लहसुन। तो लहसुन को हम पेस्ट बना करके नहीं ऐड करेंगे। इस स्टेज पर लहसुन को आप इस तरह से बारीक काट करके कुछ देर के लिए तेल के अंदर पका लें, तो इससे दाल का बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल कर आता है। तो बस लहसुन को मैंने कुछ सेकंड के लिए पकाया है और अब इसमें मैं दो साबुत लाल मिर्च भी ऐड कर लूँगी। लाल मिर्च पहले ऐड कर देते तो ये जल जाती, तो लहसुन के साथ हम लाल मिर्च को भी कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे। और अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर एक बड़ी साइज़ का मैंने प्याज ले लिया है और प्याज के साथ साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ करी पत्ते भी। तो ये आप ज़रूर से डालना क्योंकि ये अलग फ्लेवर वाली दाल है, तो राई, करी पत्ता ये चीज़ें इस दाल को बहुत ही टेस्टी बनाती हैं। फिर तीन से चार हरी मिर्च इस तरह से मैंने काट करके डाल दी है क्योंकि तीखेपन के लिए हमने लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल बहुत ही कम किया था। बस लाल मिर्च पाउडर को हमने कलर के लिए डाला था। तो यहाँ पर बस इस तड़के को हम कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे और प्याज को यहाँ पर ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर एक मिनट के लिए मैंने सारी चीज़ों को पका लिया है और अभी से इस तड़के में बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे टमाटर और इस दाल में टमाटर ढेर सारे जाते हैं, तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर इस तरह से बारीक काट करके ले लिए हैं। दाल में हम नमक डाल चुके हैं, तो अब टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ इसके लिए इसमें थोड़ा सा हम नमक भी डाल देंगे और बढ़िया से मिक्स करने के बाद अब हम कढ़ाई को कवर कर देते हैं ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ। अब एक मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटाएँगे और टमाटर चेक कर लेते हैं। तो आप देख ही सकते हैं बहुत ही अच्छे सॉफ्ट कुक हो चुके हैं ये। अब यदि आपको दाल में खड़े खड़े टमाटर अच्छे लगते हैं तो आप इन्हें मैश ना करें और यदि आपको टमाटर खड़े खड़े अच्छे नहीं लगते हैं तो इस तरह चम्मच की हेल्प से इन्हें थोड़ा सा मैश कर दें तो बहुत ही इजीली ये इस तरह से मैश हो जाएँगे, तो अच्छे से दाल में घुल मिल जाएँगे। फिर इसमें ये उबली हुई दाल डाल करके बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और दाल में बढ़िया से तड़के का फ्लेवर आ जाए इसके लिए कढ़ाई को कवर करके फिर से हम दाल को एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। फिर एक से डेढ़ मिनट के बाद हम कढ़ाई का ढक्कन हटाएँगे और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो डालेंगे, वो है ये इमली का पानी। तो ये एक चम्मच इसमें मैं इमली का पानी डाल रही हूँ, इससे दाल का फ्लेवर बहुत ही हटकर लगता है। नॉर्मली जब हम दाल तड़का, दाल फ्राई वगैरह बनाते हैं तो लास्ट में खट्टेपन के लिए उसमें नींबू का जूस ऐड करते हैं, लेकिन इस दाल में जाएगा ये इमली का पानी, इससे दाल को बहुत ही अच्छा टेस्ट मिलेगा। तो आप ये ज़रूर से ऐड कीजिएगा। तो बस इमली का पानी डालने के बाद एक मिनट के लिए दाल को मैं और पका लूँगी। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर टेस्टी दाल बनकर के तैयार है। तो लास्ट में डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो देखा ना फ्रेंड्स आपने कितनी ज़्यादा सिंपल दाल है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी और हटकर लगती है। तो मेरे घर में दाल बहुत पसंद की जाती है, लेकिन वही है कि यदि एक ही तरह की दाल घर वालों को खिलाई जाए तो वो भी खाकर बोर हो जाते हैं। तो इस तरह से मैं तरह तरह की दाल बनाकर उन्हें खिलाती हूँ तो वो भी इसे खूब इंजॉय करते हैं।
और क्योंकि दाल में होता है ढेर सारा प्रोटीन तो ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिट देती है। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर से दाल बनाकर देखना, आपको बहुत पसंद आएगी। गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा इसके ऊपर इस तरह से तड़का लगा रही हूँ, लेकिन ये तड़का लगाने की भी ज़रूरत नहीं है यदि आप नहीं लगाना चाहते हैं। तो बस इस दाल को आप चावल के साथ या रोटी के साथ सर्व करें, खाकर मज़ा आ जाएगा। तो जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें, प्लीज़ अपने फीडबैक कमेंट्स के द्वारा मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। साथ ही वीडियो पसंद आने पर इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना भी ना भूलें। मैं फिर से मिलूँगी आपको एक ऐसे ही और नई मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।